खबर है मिजद्यापुर से, आज 30 सितंबर को मजवाविधान सबा छेत्र में कच्छुआ गांधी इंटर कॉलेज के मैदान में उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमीटी के द्वारा आयोजित सम्विधान सम्मान समेलन समारो में संबोधित करते हुए अखिल भारतिय कांग्रेस क कमीटी के राष्ट्रिय महासचीव एवं उत्तर प्रदेश के प्रभारी अभिनास पांडे ने कहा कि देश के दलित, पिछड़े बंचित वह सभी वर्क के अधिकार एवं लोकतंत्र का अधिकार सम्मिधान से ही मिलता है लेकिन आज सम्मिधान को ही खत्र करने की साजिश ह हो रही है, सभी के एक जुट होकर सम्मिधान की सुरच्छा का संकल्प लिया जाए, श्री पांडे ने कहा कि उत्तर प्रदेश ने कानुम व्यवस्ता की इस्तिती बेहत चिंता जनक हो गई है, आम जनता पर पुलिस का आत्याचार की घटना बढ़ती जा रही है, भाश्प एवं मंगाई चरम पर हैं, भाश्पा की सरकार जनता का ध्यान जाती और धर्म में बाट रही है, अखिल भारतिय कांग्रेस कमीटी के राश्ट्रिय सचिव एवं उत्तर प्रदेश के सहप्रभारी, 36 गड़ के पूर्व मंत्री राजेज त्रिवारी ने सभा के संबोधित करते हुए कहा कि बीजेपी की सरकार किसान एवं ब्यापारियों को ठगने का काम कर रही है, उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमीटी के अध्यच पूर्व मंत्री अजय राए ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था धस्त है, जाय ने कहा कि सम्विधान सम्मान सम्मेलन में हम लोग एक जुट होकर सम्विधान की सुरच्छा का संकल्प लेते हैं। जाय जाय लिए आप लिए अपने पांच सीटों की बाइब आप अपर घरवंदर बंद नहीं होता है तो अब हम लोग पूरा प्रयास होगा कि मिलके लड़ें साथ मिलके लड़ेंगे और बाके में रास्टे निश्टों करेंगे अब अब यह अभी आने देट अब यह यह अ अब लड़ने का पूरा प्रस्ताओं गया है बाकी निश्टों को निड़ने लेना है जो निड़ने होगा उसको मारे का वही सम्मिदान बचाओ रहे हैं प्रस्ताचार बच्चीयों के साथ रेप और फरजी पोडोजर चलाना फरजी और लोगों को जेल बेचना जो सिटिं हरियाना आप भी गये हैं वहां परचार करें जाएं हरियाना एक तर्फा की तरही है एक तर्फा एक तर्फा एक तर्फा